omshanti. 12 नवंबर की श्रोधन का स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, क्रोधी आत्मा को रहम के शीतल जल द्वारा गुण दान देने वाले वरदानी आत्मा भवा। आपके सामने कोई क्रोध अग्नि में जलता हुआ आए, बिल्कुल आग बबूला लाल तांबे जैसा, आपको गाली दे, निंदा करे, तो ऐसी आत्मा को भी अपनी शुभ भावना शुभकामना द्वारा, वृत्ति द्वारा, आप शुभ भावना शुभकामना क्या रखेंगे, इनके जीवन में शीतलता आए, इनके जीवन में विवेक आए, इनके जीवन में सुख आए, खुशी आए, शांति आए, शक्ति आए सामना करने की, ये होगी हमारी शुभ भावना शुभकामना है। वृत्ति द्वारा, है ना, वृत्ति मतलब क्या हो गया, अरे इनका तो क्रोध इतना ज़्यादा है कभी सुधरेंगे नहीं, ये गए गुजरे, ये किसी काम के नहीं है, ये गलत वृत्ति होगी किसी के प्रति। तो वृत्ति को परिवर्तन करना कि हाँ, इनके जीवन में भी एक समय आएगा जब परमात्मा की शक्ति से, परमात्मा के वरदानों से, परमात्मा की ब्लेसिंग से इनके जीवन में शीतलता आएगी। ये वृत्ति रखना अच्छा है। स्थिति द्वारा गुण दान या सहनशीलता की शक्ति का वरदान दो। अपनी खुद की स्थिति आप एग्जाम्पल बन सकते हो, दूसरों को दिखा सकते हो कि कैसे आप सहन करते हो, आप किस तरीके से अपने आप को शीतल रखते हो। तो ये एग्जाम्पल के थ्रू हुआ। क्रोधी आत्मा परवश है। किसके परवश है? अपने अंदर की कमी कमजोरियों के परवश है, कई जन्मों के दुखों के कारण परवश है, कई जन्मों की चोटें लगी हुई उस आत्मा को, जिस कारण से उसके अंदर क्रोध बहुत ज़्यादा है। ऐसी परवश आत्मा को रहम के शीतल जल द्वारा शांत कर दो। यह आप वरदानी आत्मा का कर्तव्य है। चैतन्य में जब आप में कोई संस्कार भरे हैं, तब तो जड़ चित्रों द्वारा भक्तों को वरदान मिलते हैं। हमारे अंदर जो ये संस्कार अगर पवित्रता के आएंगे, सुख के, शांति के आएंगे, तो उतनी एनर्जी हमारे जो जड़ चित्र हैं, देवी देवताओं के चित्र, उसके अंदर वो एनर्जी और फैलती जाती है। इसके द्वारा आत्माएं जो भी उस जड़ चित्रों के सामने जाकर के मांगती है, उनको वो वाइब्रेशन फील होती है, उनके द्वारा उनकी वृत्ति, मनोभाव परिवर्तन होता है। इतनी शक्ति है हमारे अंदर। इसको और गहराई से समझने के लिए brahmakumaris सेंटर जाएं प्लीज़। omshanti.